तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बहुत ही मस्त, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही करारा, बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ते की रेसिपी, जिसमें आपको समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी तीनों का स्वाद आएगा। तो ये हम बनाएँगे फूल गोभी से। तो चलिए दोस्तों, आजकल सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया, फूल गोभी काफ़ी मात्रा में मिल रहे हैं। तो ये हमने फूल गोभी लिया हुआ है, तो ये वज़न में 200 ग्राम है। इसे अच्छे से काट करके हमने दो से तीन बार धो लिया हुआ है। तो चलिए इसे हम कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे चॉपर में डाल डालकर चॉप भी कर सकते हैं या मिक्सी में डालकर पल्स मोड में चला सकते हैं रुक रुक करके, जैसे आपको सुविधा हो वैसे आप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ना, हमने सारे कद्दूकस कर लिए हुए हैं। और इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज और दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, भुना हुआ जीरा पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हम गरम मसाला और दो हमने आलू को उबाल करके कद्दूकस कर लिया था। तो ये बाइंडिंग के लिए काम करेगा और अच्छे से ये बाइंड भी होगा। तो चलिए इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, इसकी हम एक नींबू के आकार की लोई बना लेंगे और इसे अच्छे से टिक्की का शेप देंगे। देख सकते हैं ना, बिल्कुल इस तरीके से। इस तरीके से हम सारे टिक्की को बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए। तो चलिए इसके लिए घोल तैयार करते हैं। इसके लिए गेहूँ का आटा लेंगे हम एक चम्मच, एक चम्मच लेंगे सूजी। क्रिस्पी होने के लिए सूजी डालेंगे तो नाश्ता हमारा क्रिस्पी बनेगा। थोड़ा सा धनिया पत्ता और एक चम्मच चिली फ्लेक्स और इसे हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक गाढ़ा पेस्ट तैयार करेंगे। तो ध्यान रखना है दोस्तों कि हमें गाढ़ा घोल बनाना है इसका। तो चलिए अच्छे से फेंट लेते हैं इसे ताकि इसमें कोई नम्स ना रहे। देख सकते हैं ना इस तरीके से। और थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे, नहीं तो ज़्यादा पानी हो जाएगा और इसमें गुठलियाँ भी रह जाएँगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका गाढ़ा पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए बहुत बढ़िया हो गया। तो चलिए अब हम बनाते हैं नाश्ते को। तो इसमें स्टिक्की को डालेंगे और अच्छे से घोल में इसे लपेटेंगे। हाँ चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो इसे हम हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसे उलटते पुलटते हुए इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना है कि नाश्ते को डालते हुए हमें छेड़छाड़ नहीं करना है। थोड़ा देर के बाद ही इसे हम पलटेंगे ताकि एक साइड ही अच्छे से पक जाए। तो देख सकते हैं एक साइड अच्छे से पक गया है। तो इसे हम उलट पुलट कर क्रिस्पी होने तक पका लेंगे, यानी फ्राई कर लेंगे।
देख सकते हैं ना दोस्तों कितना बढ़िया हमारा नाश्ता दिख रहा है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है दोस्तों। इसे आप चाय के साथ खाइए या चटनी के साथ खाइए या ऐसे भी खाएंगे तो भी बहुत ही मज़ेदार लगेगा दोस्तों। बच्चों से लेकर बड़ों तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो दोस्तों हमारा नाश्ता तो बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। तो चलिए आपको सर्व करके दिखाएंगे कि हमारा ये शानदार नाश्ता कैसा बना है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता क्रिस्पी करारा बनकर तैयार हो गया है। तो देखने से ही पता चल रहा है ना कितना बढ़िया है। तो खाने में तो पूछिए ही मत कितना लाजवाब होगा। तो दोस्तों इस नाश्ते को आप इंजॉय करिए। धन्यवाद।